नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका economics lexicon वीडियो सीरीज़ में। आज का हमारा टॉपिक है NNP या फिर net national product. तो पिछले वीडियोस में हमने GNP पढ़ा है। We have already studied GNP, that is gross national product. अगर आपको GNP याद होगा तो आपको NNP या फिर net national product समझना बहुत ही आसान है। So you can see that video to understand GNP in detail. Whereas यहाँ पर हम इसको थोड़ा ब्रीफ में मैं बता देता हूँ, उसके बाद हम net national product समझेंगे, क्योंकि GNP समझना बहुत ज़रूरी है NNP समझने के लिए। तो GNP क्या होता है? GNP is gross national product, या फिर जो भी प्रोडक्ट किसी भी कंट्री के सिटीज़न के थ्रू बनाया गया हो या फिर प्रोड्यूस किया गया हो, उसका जो सम होगा, टोटल होगा, उसे हम gross national product करेंगे। मान लीजिए इंडिया है, इंडिया में सिटीजन, हर कंट्री की अपनी सिटीजनशिप होती है, तो इंडिया की अपनी सिटीजनशिप होगी, तो जितने भी इंडिया के सिटीज़न होंगे, चाहे वो इंडिया में रह रहे हों चाहे वो फॉरेन में रह रहे हों, तो ये जो भी प्रोड्यूस करेंगे, जो भी बेनिफिट होगा इनको, मतलब कि कुल मिला के जो भी प्रोडक्शन का कॉस्ट वैल्यू आता है उसको हम टोटल कर देंगे। और कुछ भी हो सकता है, छोटे से चीज़ से लेके बहुत बड़े से प्रोडक्ट तक, सारे चीज़ों को हम एक पार्ट में कैलकुलेट करते हैं, उसका जो टोटल आता है वो हमारा gross national product होता है। तो अब इस gross national product में से हम depreciation माइनस कर देंगे तो वो हमारा हो जाएगा net national product. इसका Definition देख लेते हैं, तब आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। So net national product is the gross national product, the total value of finished goods and services produced by country's citizen overseas and domestically minus depreciation. तो यहाँ पर ये depreciation समझना आपको बहुत ज़रूरी है। Depreciation क्या होगा? Depreciation मतलब लॉसेज होते हैं। लॉसेस किस तरह के लॉसेस? मान लीजिए आपको गुड्स एंड सर्विसेज कुछ भी प्रोड्यूस हो रहे हैं, जैसे कोई कंपनी है, कंपनी में मशीन्स लगी हुई हैं, तो मशीन्स में वियर एंड टीयर कुछ भी होता है, तो उसके वजह से जो लॉसेस होती हैं उन लॉसेस को हम सर्विसेज के वैल्यू के साथ, जो भी सर्विसेज और गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उनके वैल्यू से हम माइनस कर देते हैं, तो वो वैल्यू हमारा क्या होता है, वो GNP होता है। क्योंकि GNP क्या है, जो सिटीजन के थ्रू बनाया गया है, इंडियन सिटीजन के थ्रू बनाया गया हो, अब वो सिटीजन चाहे इंडिया में रहे चाहे कहाँ कहीं भी रहे, उससे हम माइनस लॉसेज या फिर depreciation कर देंगे तो वो हमारा आ जाएगा, क्या आ जाएगा, वही हमारा होगा net national product. ओके, तो सिंपल हो गया, NNP का फॉर्मूला यही होगा, GNP minus depreciation. So that's all for today's video. I hope आपको NNP समझ में आ गया है। Still if you have doubts regarding this, you can ask in the comment box. मिलते हैं अगले वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।